कोई छोटा बच्चा साइकल नेके निकला है और अगर वो बच्चा गिर जाता है साइकल से लुड़क जाता है रोने लगता है तो कोई बड़ा व्यक्ति हा कर उसके पाद पहुँँ जाता है और उसको कहता है देखो चीटी मर गई देखो चीडिया उड़ गई अरे देखो तुम तो बहुत बढ़िया साइकल चलाते हो अरे तुम तो गिरे नहीं हो ऐसा करके उसका जराब मलभ ठीट करने के लिए प्रयास करते है उसका धान भटका करके उस बच्चे का मन बहला देते हैं तो आजकल बच्चे का मन बहला देखा काब चल रहा है और कॉंगरेस का कॉंगरेस के लोग और उनका इकोसिस्टीब आजकल ये मन बहला देखा काब कर रहा है आजनिय सभापती जी 1984 तो चुनाव को याद किजिए उसके बाद इस देख में दस लोग सभागे चुना हुए दस लोग सभागे चुना हुए 84 के बाद दस दस लोग सभागे चुना होने के बाउजिपी कॉंग्रेस जाइसों के आंकड़े को छू नहीं पाई है इस बार किसी तरह 99 निन्ना नवे के चक्कर में फसे गए है आदनिय समापती जी मुझे किस्सा याद आता है आदनिय समापती जी मुझे एक किस्सा याद आता है 99 मार्फ लेकर एक बालत कमंड में गूम रहा था और देश सब को दिखाता था देखो कितने जादा मार्फ आए है तो लोग भी जब 99 खुनते थे तो स्थावाजी देते थे बहुत उसको अवसला बुलंद करते थे तो फिल्म के टीचर आये किस बात की मिठाई बात रहे हो यह सौ में से 99 नहीं लाया यह तो 543 में से लाया है अब उस बालक बुद्धी को कौन समझाए कि तुमने थेल होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है Congress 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 के नेताओं के बयानों में यह बयान बाजी ने शोले फिल्म को भी पिछे छोड़ दिया है आप सब को शोले फिल्म के वह मौसी जी आद होगी तीसरी बार तो हा रहे हैं पर मौसी यह बात तो सही है तीसरी बार यह तो हा रहे हैं पर मौसी मौरल विक्टरी तो हा रहे हैं आदनियत सभापती जी तेरा रज्जों में जीरो सिटे आई हैं अरे मौसी तेरा रज्जों में जीरो सिटे आई हैं पर हीरो तो है ना आदनियत सभापती जी अरे पार्टी की लुटिया तो दुबही है अरे मौसी पार्टी अभी भी सासे तो ले रही है मैं कांग्रेस के लोगों को कहूंगा जनादेश को खर्जी जीत के जस्न में मत दबाओ जनादेश को खर्जी जीत के नशे में मत दबाओ इमामदारी से बेश वाचियों के जनादेश को जराज समझने की कोशिश करो उसे स्विकार करो आदरिया सभाब अती जी मुझे नहीं पता कि कंग्रेस के जो साथी दल है उन्होंने इस चुलाओं का विश्वेशन किया है के नहीं किया है यह चुनाव इन साथियों के लिए पी एक संदेश है आधनिय समापती जी अब कॉंग्रेस पार्टी 2024 से एक पर जिवी कॉंग्रेस पार्टी के रुप्चे जानी जाएगी 2024 से जो कॉंग्रेस है वो पर जिवी कॉंग्रेस है और पर जिवी वो होता है जो जिस शरीर पर उस शरीर के साथ रहता है यह पर जिवी उसी को ही खाता है कॉंग्रेस भी जिस पार्टी के साथ गड़बंदन करती है उसी के वोट था जाती है और अपनी सहयोगी पार्टी की इवत पर वो फलती भूती है और इसलिए कॉंग्रेस पर जीवी कॉंग्रेस बन चुकी है मैं जब पर जीवी कह रहा हूं तो तथ्चों के आधार पर कह रहा हूं आधनियत सवापती जी मैं कुछ आंकडे आपके माद्रम से सदन को और इस सदन के माद्रम से देश के सामने रखना चाहता हूं जहां जहां भाजपा और कॉंग्रेस का सीधा मुकाबला था या जहां कॉंग्रेस मेजर पार्टी थी और साथी के पाद ये जो तिन सिपे थी वहां कॉंग्रेस का स्ट्राइक रेट सीध पर चाहता हूं